फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं एस्ट्रो स्पेशल सीरीज के अंतर्गत राशि परिवर्तन। जी हाँ, और आज हम बात करेंगे जिस विशेष टॉपिक पे, वो है बुध का कन्या राशि में गोचर। जी हाँ, बुध का कन्या राशि में परिवर्तन, जान लीजिए क्या होगा आपकी राशि का हाल। कन्या राशि में बुध मतलब ये समझ लीजिए हो गई बल्ले बल्ले। कारण क्या? क्योंकि बहुत खास योग बनने जा रहा है और इसकी भी आपको पूरी जानकारी देंगे। इस योग को राजयोगों में सम्मिलित कहा गया है, इसे कहा गया भद्र पुरुष यानी भद्र राजयोग, ये बनने जा रहा है और बड़ा अति विशिष्ट ये समय माना जाएगा। बहुत सारे चेंजेस आएंगे देश और दुनिया में। आइए इस बारे में जानते हैं और बताएंगे आपको मेष से लेकर मीन राशि के जीवन में क्या हलचल मचेगी, क्या होगा मेष से मीन राशि का हाल, और साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय। तो चलिए शुरुआत करते हैं और आपको बताते हैं बुध का कन्या राशि में परिवर्तन, जाने क्या होगा आपकी राशि का हाल। देखिए, बुध गए अपनी अस्त अवस्था में सिंह राशि को छोड़कर सोमवार 23 सितंबर 2024 को सुबह सवा दस बजे पर कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बुध ग्रह 10 अक्टूबर 2024 सुबह ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट तक कन्या राशि में ही रहेंगे। बुध ग्रह शनिवार 21 सितंबर 2024 को शाम को तीन बजकर ग्यारह मिनट पर उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में आ गए हैं और शनिवार 28 सितंबर रात को नौ बजकर तेरह मिनट पर हस्त नक्षत्र में आ जाएंगे तथा गुरुवार 10 अक्टूबर 2024 तक अपनी अवस्था में ही रहेंगे। तो उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र और हस्त नक्षत्र में दो नक्षत्रों को भोगेंगे। और कन्या राशि ग्रहों के राजकुमार बुध की स्वराशि है और इसमें बुध उच्च के हो जाते हैं और जीवन में आर्थिक उन्नति के लिए यह संयोग बहुत शुभ माना जाता है। बुध के कन्या राशि में आने से भद्र नामक राजयोग बनेगा, साथ ही बुध सूर्य के साथ में बुध आदित्य योग भी बनाएंगे। आइए जानते हैं इस राशि परिवर्तन का देश दुनिया कामकाज पर क्या असर पड़ेगा। देखिए, बुध के कन्या राशि में गोचर से विश्व स्तर पर वैज्ञानिक और शोधकर्ताओं को शुभ परिणाम मिलेंगे। पत्रकारिता और मीडिया क्षेत्र से जुड़े लोगों को सफलता मिलेगी और ये क्षेत्रों में अवसर और लोकप्रियता में वृद्धि होगी, नौकरियां भी निकलेंगी। यह गोचर सूचना प्रौद्योगिकी, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, शिपिंग कंपनियों के क्षेत्र में मददगार साबित होगा। यह गोचर फार्मास्यूटिकल, बैंकिंग, वित्त, वनस्पति तेल, डेयरी उत्पाद और अनुच्छेदों के व्यवसायों के लिए बेहद लाभकारी सिद्ध होगा। चमड़ा उद्योग, कोयला उद्योग, woollen mills, oil industries, power industries, cosmetic उद्योग के क्षेत्रों में मंदी नजर आएगी।
तो अब समय है ये जानने का कि आपकी राशि का क्या हाल होने वाला है। तो आपको जो मोटी मोटी बातें बताई वो ये बताई कि बुध का जो ये परिवर्तन है ये विशेष तौर से कन्या राशि में होने जा रहा है, जहाँ बुध जो है वो बुधादित्य योग बनाएंगे और भद्र नामक योग बनाएंगे। तो ऐसे में आइए जानते हैं मेष से लेकर मीन राशि का क्या हाल होगा राशि अनुसार उपायों के साथ में। शुरुआत करते हैं पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। mesh rashi वालों, बुध आपके छठे भाव का स्वामी है, छठे भाव में ही गोचर करेगा। इससे सामाजिक संबंध सुधरेंगे, शत्रु घुटने टेक देंगे, कार्यक्षेत्र में लाभ होगा, कलाकारों को प्रसिद्धि मिलेगी, सेहत आपकी अच्छी बनी रहेगी। उपाय क्या करें? गाय को हरा चारा खिलाएं हर बुधवार। दूसरी राशि वृष यानी कि Taurus की बात करेंगे। बुध पांचवें भाव में गोचर करेगा, धन संबंधी परेशानी आएंगी, पारिवारिक अनबन रहेगी, मन चिंतित रहेगा, नए मित्र बनेंगे, मैनेजर्स जो हैं उनको लाभ मिलेगा। उपाय क्या करें? किसी गरीब कन्या को ऊनी वस्त्र दान करें बुधवार के दिन। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। बुध चौथे भाव में गोचर करेगा, आर्थिक क्षेत्र सुधरेगा, पारिवारिक शांति रहेगी, माता की सेहत सुधरेगी, कार्यक्षेत्र सफल रहेगा, बड़ा धन लाभ होगा। उपाय क्या करें? पूजा घर में शुद्ध घी का दीपक जलाएं। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। बुध तीसरे भाव में गोचर करेगा, वाद विवाद से आपको बचने की मैं सलाह देता हूं। आर्थिक परेशानियां रहेंगी, लेन देन में सतर्क रहें, मन अशांत रहेगा, दोस्तों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे। उपाय ये करें कि फिटकरी से दांत साफ करें। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। बुध दूसरे भाव में गोचर करेगा, जीवन में खुशी आएंगी, बड़ा धन लाभ होगा, रुका हुआ धन प्राप्त होगा, रिश्तेदारों से संबंध सुधरेंगे, छात्र सफल रहेंगे। उपाय क्या करें कि कांसे के पात्र में हरे मूंग भरकर घर की उत्तर दिशा में रख दीजिए। छठी राशि कन्या यानी वर्गो की बात करेंगे। बुध पहले भाव में गोचर करेगा, लग्न में आपके ही सेहत में सुधार आएगा, मन में खिन्नता रहेगी, भाषा पर काबू रखें, लेन देन में सतर्क रहें और धन हानि के योग हैं क्योंकि बुद्धि भ्रमित होगी, बुध चपल ग्रह है। ऐसे में क्या उपाय करें? मस्तक पर गोलोचन से तिलक करें। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। बुध बारहवें भाव में गोचर करेगा, कुछ परेशानी आएंगी, निवेश से बचें, शत्रुओं से सतर्क रहें, दाम्पत्य में अनबन रहेगी, छात्रों की एकाग्रता भंग होगी। उपाय क्या करें कि दुर्गा मंदिर में मिट्टी का घड़ा दान करें, छोटा सा ही, चाहे हांडी ही सही। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। बुध एकादश भाव में गोचर करेगा, धन क्षेत्र जो है वो सुधरेगा, घरेलू सुख बढ़ेगा, सेहत ठीक रहेगी, धर्म में रुचि बढ़ेगी, सह परिवार धार्मिक यात्रा करने जाएंगे। उपाय क्या करें कि काली गाय को हरी घास खिलाएं। नवी राशि धनु यानी Sagittarius की बात करेंगे। बुध दसवें भाव में गोचर करेगा, कार्यक्षेत्र में लाभ होगा, कारोबारी विस्तार की योजना बनाएंगे, घरेलू सुख बढ़ेगा, शांति रहने से मन प्रसन्न रहेगा। उपाय क्या करेंगे? किसी गरीब महिला को हरा कपड़ा दान करें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। बुध नौवें भाव में गोचर करेगा, आर्थिक परेशानियां रहेंगी, आर्थिक हानि के योग हैं, वाद विवाद से बचें, कानूनी बाधाएं आएंगी, व्यापारिक लाभ बढ़ेगा। उपाय क्या करें कि नित्य गणपति पर दुर्वा अर्पित करें।
ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। बुध आठवें भाव में गोचर करेगा, सेहत परेशान करेगी, धन क्षेत्र प्रतिकूल रहेगा, लेन देन में सतर्क रहें, धन हानि के योग हैं, यात्रा में सतर्क रहें। उपाय ये करें कि चमड़े के बेल्ट का इस्तेमाल करें, पेट पर बांधें। बारहवीं राशि मीन यानी Pisces की बात करेंगे। बुध सातवें भाव में गोचर करेगा, कामकाज में लाभ होगा, सामाजिक सम्मान मिलेगा, दाम्पत्य सुखी रहेगा, शत्रु कमजोर पड़ेंगे, संतान सुख में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि किसी गरीब महिला को मिश्री दान करें। तो दोस्तों ये था मेष से लेकर मीन राशि के गोचर का फल। और आज हमने बात करी बुध का कन्या राशि में परिवर्तन, जाने क्या होगा आपकी राशि का हाल। ऐसे ही एपिसोड्स को लेकर कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।